हेलो फ्रेंड्स, अब हम डिस्कस करेंगे कि template literals क्या होते हैं। Template literals को template string भी बोलते हैं। मतलब स्ट्रिंग, इसमें क्या होता है कि हम जैसे स्ट्रिंग सिंगल क्वार्ट और डबल क्वार्ट में लेते थे, अब एक नए तरीके से हम स्ट्रिंग को ले सकते हैं जिसमें बैकटिक्स का यूज होता है। बैकटिक्स कहाँ पे होता है? स्केप जो हमारे कीबोर्ड है, कीबोर्ड में स्केप है लेफ्ट में टॉप पर, उसके नीचे का जो बटन है वो बैकटिक्स कहलाता है। ठीक है, तो स्ट्रिंग का जो फॉर्मेशन अब नए तरीके से होता है और बहुत इजीली हम उसको स्ट्रिंग को हैंडल कर सकते हैं। तो उसके लिए स्ट्रिंग template literals का यूज किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं एक हमारी जो स्ट्रिंग हमें यहाँ पे लेनी है, ठीक है, सिंगल क्वार्ट में ले सकते हैं, this is techmentor, इस तरह से ये हो गया। Console dot log console dot log S T R. ठीक है, मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पे देखिए इस तरह स्ट्रिंग, ये ई एस फाइव में लेते थे हम, इस तरह से स्ट्रिंग को ई एस फाइव में लेते थे, ठीक है, सिंगल क्वार्ट में। अब हम इसको डबल क्वार्ट्स में भी ले सकते हैं। तो डबल क्वार्ट्स और सिंगल क्वार्ट्स में भी हम ई एस सिक्स में ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब क्या आता है, अगर मैं इसको इस तरह से हटाऊं और देखिए स्केप के नीचे मैं प्रेस करता हूं दो बार, ये आ गया। ठीक है, बैकटिक्स, इसे बोलते हैं बैकटिक्स। अब मैं इसके अंदर भी रख सकता हूँ, तो देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसका हम इसमें रख रहे हैं तो क्या एडवांटेज है इसमें रखने के लिए, ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें मान लीजिए इसके अंदर मुझे कोई इस तरह से कोई मुझे इस तरह से कोमा लेना है, सिंगल सिंगल स्ट्रिंग लेना है, ठीक है, और डबल स्ट्रिंग मुझे इस तरह से लेना है। अब मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखिए बिल्कुल इसके अंदर आ गया इजीली। अब मैं जाता हूँ let S T R one और यहाँ पे ले जाता हूँ single, this is new string. Okay, यहाँ मैंने कर दिया स्ट्रिंग वन। अब मैं यहाँ पे देखिए इस तरह से सिंगल स्ट्रिंग लेता हूँ और इसको रिफ्रेश करता हूँ तो एरर आ जाएगी। इसके लिए मुझे क्या लेना पड़ेगा, बैकस्लैश। अब मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए सही वर्क कर रहा है। तो ये जो यहाँ पे हमने जो बैकटिक्स लिया है, इसके अंदर बैकटिक्स हम कभी भी नहीं होता कि स्ट्रिंग के अंदर हम कभी बैकटिक्स लें, ठीक है। ऐसे डबल स्ट्रिंग होगी, डबल क्वाट होगा, हमने यहाँ पे ले लिया, अब हम रिफ्रेश करते हैं तो ये वर्क कर रहा है, लेकिन अगर डबल क्वार्ट स्ट्रिंग है और उसके अंदर डबल क्वार्ट लें तो प्रॉब्लम करेगा। ठीक है, देखिए उसमें भी बैक स्लैश लगाना पड़ेगा इस तरह से। ठीक, लेकिन बैक टिक्स में कभी नहीं होता इस तरह से कि हमें बैक टिक्स के अंदर बैक टिक्स लेनी पड़े, ऐसा नहीं होता है। फिर दूसरा एडवांटेज क्या है, अब ये दो स्ट्रिंग है, अब इन दो स्ट्रिंग्स को मान लीजिए मैंने इसको भी डबल स्ट्रिंग ले लिया, डबल क्वार्ट, ठीक है, इन्हें हटा देता हूँ। अब इनको मुझे कंकैटिनेट करना है, तो कंकैटिनेट करने के लिए S T R plus S T R two करना पड़ेगा इस तरह से, और कोई स्पेस भी मुझे देना है इनके बीच में इस तरह से, तो ऐसे करना पड़ेगा। अब मान लीजिए मुझे क्या है, यहाँ पे दोनों के बीच से डॉट लगाना है, तो यहाँ पे एक डॉट लगाऊंगा, और देखिए यहाँ पे डॉट लगाने के लिए पीछे मुझे इस तरह से यूज करना पड़ेगा। अब देखिए ऐसे, लेकिन इसी को अगर मैं बैकटिक्स से करता हूँ तो वो कैसे होगा, S T R one S T R two यहीं पे ले लेता हूँ बैकटिक्स। तो ये मेरी स्ट्रिंग बनी हुई है, कोई नहीं, मैं इसी में लेता हूँ कंसोल। अगर कंकैटिनेट मुझे बैकटिक्स में करना है तो मैं कैसे करूँगा, मैंने बैकटिक्स लिया और इसके अंदर मैंने क्या किया, इस तरह से string one dot dot dollar और कर्ली ब्रेसेस के अंदर मैं स्ट्रिंग को रख दूंगा और डॉट। देखिए बैकटिक्स में मुझे कोई प्लस नहीं लगा, कितना आसानी से हो गया है बैकटिक्स के अंदर। रिफ्रेश करता हूँ, देखिए यहाँ पे, ठीक है, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, अभी पता चलेगा आपको कितनी आसानी से। ठीक, अब क्या होता है, एक स्ट्रिंग में यहाँ पे ले लेता हूँ कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पे उससे पहले ले लेता हूँ मैं let a equal to ten, let b equal to twenty. ठीक है, अब मुझे यहाँ स्ट्रिंग में लेना पड़ता है इस तरह से, सिंगल क्वार्ट में ले रहा हूँ अभी मैं, ऐड एडिशन प्लस, इस तरह से हम करेंगे a plus b plus multiplication a into b. ठीक है, इस तरह से करेंगे हम। अब मैं यहाँ पे करता हूँ तो देखिए एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन आ गया, स्पेस देता हूँ, कंसोल में देखिए ठीक है, ये आ गया। अब इसी को मैं करता हूँ बैकटिक्स से, बैकटिक्स लिया, यहाँ पे लिया एडिशन, एडिशन, और यहाँ पे देखिए इस तरह डॉलर और ब्रैकेट्स में ए प्लस बी, ठीक, मल्टीप्लिकेशन और यहाँ भी ए प्लस बी, ठीक है। तो आप खुद देखिए कौन सा वे जो है ज़्यादा आसान है, ठीक। एक तो ये हो गया। अब सबसे ज़रूरी, अगर मुझे इसके अंदर न्यू लाइन में करना है तो यहाँ पे मैं लूँगा इस तरह से स्लैश एन, देखिए न्यू लाइन में हो गया है यहाँ पे। और अगर यहाँ पे मुझे न्यू लाइन में करना है तो मैं सिर्फ इस तरह से एंटर कर दूँ न्यू लाइन में, यहाँ पे देखिए न्यू लाइन में हो गया। अब आपको मान लो किसी को स्लैश एन नहीं पता है, अब मुझे टैब लेना है, स्लैश टैब के लिए क्या होता है स्लैश बी ये होता है, ठीक है। यहाँ पे इस तरह स्लैश टी होता है क्या, देखिए स्लैश टी होता है टैब के लिए, मैं मुझे भी याद नहीं रहा था कि स्लैश टी होता है टैब के लिए, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सिर्फ टैब टैब प्रेस कर दूंगा, देखिए दोनों में सेम आ रहा है। एक जगह मुझे स्लैश टी को याद रखना पड़ रहा है, एक तरफ देना पड़ रहा है। तो कितना भी मान लीजिए मैं यहाँ से स्पेस देता हूँ one two three four, four मैंने यहाँ से स्पेस दिया और मैं यहाँ पे स्पेस देता हूँ वन टू थ्री फोर। अब देखिए ये सेम वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, सेम वर्क कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम नई लाइन में ले जाना बैक टिक्स का, और बैक टिक्स के अंदर न्यू लाइन में हमें करना है, ठीक है। और स्लैश इस तरह के हमें जो ये कोड्स होते हैं स्लैश एन स्लैश टी ये सब याद नहीं रखने पड़ते हैं। अब मान लीजिए मल्टी लाइन में ले जाना है मुझे इस तरह से, कितनी भी लाइन में कहीं भी ले जा सकता हूँ। इसके लिए मुझे उतने ही टाइम इसको प्लस प्लस इस तरह से ऐड करके बार बार रखना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे मैं कितनी बार ले जा सकता हूँ, देखिए कितना आसान हो गया। तो इस तरह से सिंपली सिंपल वे में हम किस तरह से स्ट्रिंग को हैंडल कर सकते हैं बहुत ही सिंपल वे में, उसके लिए हमारा टेम्पलेट लिटरल का यूज होता है। और ये बैकटिक्स जो होते हैं इसमें हमारे टेम्पलेट लिटरल को हम लिखते हैं, ठीक है। तो I think आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। और अगर कॉन्सेप्ट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.